प्रदेश में भाजपा सरकार बनने के बाद भजनलाल सरकार अपना पहला फुल बजट जुलाई में पेश करेगी। इस बजट से हर वर्ग को काफी उम्मीदें हैं। ये जानने के लिए उत्सुक रहते हैं लोग कि आखिर उनके बजट के लिए उनके लिए बजट में क्या खास होने वाला है। साथ ही हर वर्ग की कुछ समस्याएं और सुझाव भी होते हैं। इसे लेकर लोग चाहते हैं कि सरकार उन्हें तरजीह दे। Sri Ganganagar के लोगों को इस बजट से क्या उम्मीदें हैं, ये जानने के लिए एनडीटीवी की टीम उनके बीच पहुंची। देखिए हमारी रिपोर्ट।
प्रदेश में भाजपा की सरकार बनने के बाद अगले महीने पहला पूर्ण बजट आ रहा है। यदि चुनावों की बात करें तो भारतीय जनता पार्टी की सरकार प्रदेश में बनी है और विधानसभा चुनाव में Sri Ganganagar में छह सीटों में से चार पर कांग्रेस रही और दो पर भाजपा ने विजय प्राप्त की। इसके बाद लोकसभा के चुनाव हुए, यहां पर भी कांग्रेस का प्रत्याशी विजयी हुआ। कुल मिलाकर Sri Ganganagar जिले में भारतीय जनता पार्टी का प्रदर्शन सही नहीं रहा। ऐसे में इस बजट से खास उम्मीदें हैं यहाँ के लोगों को भी और भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं को भी कि आखिर इस बजट में जिले के लिए क्या कुछ खास रहने वाला है। हमारे साथ मौजूद हैं कुछ लोग और उनसे बात करेंगे कि आने वाले बजट से आपकी क्या-क्या उम्मीदें हैं। अगले महीने बजट पेश करेंगी वित्त मंत्री दिया कुमारी, क्या उम्मीदें हैं आपकी?
गंगानगर डिस्ट्रिक्ट से केवल दो ही एमएलए बीजेपी के हैं। इस कारण हम चाहते हैं कि गंगानगर ज़िले को विशेष स्थान मिले और सादुल शहर और गंगानगर के जो क्षेत्र में जो पानी आ रहा है पंजाब से, वो एक विकट समस्या है। वहाँ पॉल्यूशन वाला पानी आ रहा है, उसको साफ पानी मिले जनता को। और ये पानी जो दूर तक जाता है बड़ी नहरों के माध्यम से पंजाब से आ रहा है, वो पानी की व्यवस्था अगर हो और गंगानगर ज़िले को विशेष ज़िले का तवज्जो मिले, हम ये चाहते हैं।
बिल्कुल, आप बताइए, आप क्या क्या उम्मीदें लगाकर बैठे हैं बजट से?
मुख्य उम्मीदें तो यही है, जो पीने के पानी, जो काला पानी आ रहा है पंजाब से, उसको साफ पानी की व्यवस्था की जाए। किसानों के लिए जो पानी नहीं आ रहा, जो जितना चाहिए उतनी मात्रा में नहीं आ रहा है, और जो दूसरी सड़कें वगैरह की व्यवस्था बढ़िया होना चाहिए। शिक्षा के मामले में भी गंगानगर और हनुमानगढ़ को पीछे छोड़ा जा रहा है। बजट में मुख्य रूप से हर बार यही देखते हैं गंगानगर हनुमानगढ़ को पीछे छोड़ा रहा है। इसको
उसको लेके काम होना चाहिए। आप बताइए, आप क्या सोचते हैं, क्या होना चाहिए बजट में?
मेनली पंजाब से ये दूषित पानी आ रहा है, उस वजह से कैंसर के रोग जो हैं बढ़ बढ़ रहा है और बीमारी जो भयंकर स्तर पे एक जानलेवा बीमारी बन गई है। तो ऐसे सूरत में प्रदेश सरकार को ये चाहिए कि कहीं ना कहीं कैंसर हॉस्पिटल स्थापना की तरफ अपनी प्राथमिकता देवे। उसके अलावा जो बुनियादी ढांचा है, रोटी कपड़ा और मकान, और लोगों को रहने के लिए घर नहीं है गरीब लोगों को, उनके लिए आवास की व्यवस्था भी की जावे।
बिल्कुल, आप युवा हैं, क्या उम्मीदें हैं युवा वर्ग की?
छात्र संघ की तरफ से हमारे बजट के लिए यही है भी आप वैकेंसी बढ़ाकर निकालें और शिक्षा नीति है जो सही तरीके से लागू करें और लाइब्रेरी, फ्री लाइब्रेरी जो सरकारी लाइब्रेरी होती है और हमारे गंगानगर ज़िले के अंदर सरकारी कॉलेज को और बढ़ाया जाए। जैसे हमारे लोकल में महिला के लिए तो कॉलेज है पर पुरुष के लिए नहीं है, वो भी सरकारी कॉलेज अगर बजट के हमें मिलता है तो ये बहुत अच्छी बात है हमारे लिए।
बिल्कुल, आप आप बताइए आप क्या चाहते हैं?
हम भी शिक्षा के क्षेत्र में कहना चाहेंगे कि वैकेंसी निकाले और जो पेपर रद्द हो रहे हैं इसके खिलाफ कड़ी से कड़ी कार्रवाई की जाए। बस, thank you.
बिल्कुल, महिला शक्ति भी मौजूद है, आपकी क्या उम्मीदें हैं बजट से?
मेरी उम्मीदें ये हैं कि जैसे कि यहाँ पर गंगानगर हनुमानगढ़ जिला है जो वो ज़्यादा संपन्न जिला जिला नहीं है, तो यहाँ पर आवागमन की जो सरकारी आवागमन है उनकी व्यवस्था नहीं है। आप कोई भी देख लो, 40-40 मिनट बाद बस आती है और जो कर्मचारी है प्रतिदिन आने वाले या स्टूडेंट्स है वो समय पर अपने स्कूल कॉलेजों में नहीं पहुँच पाते हैं, उनको बहुत परेशानी है। तो मेरी यही है कि जो नौ नौ मिनट की पहले सर्विस चल रही थी बसों की, वो बसों की सर्विस होनी चाहिए। सेकेंडली मेरा प्रशासनिक पर यह कहना है कि जो दूर दराज से क्षेत्र से आते हैं उनके लिए सादुलशहर क्षेत्र के अंदर एक आर डबल ए का कैंप होना चाहिए। धन्यवाद।
बिल्कुल, आप आप बताइए आप क्या सोचते हैं किस तरह का बजट होना चाहिए?
किसानों के लिए सिंचाई पानी की व्यवस्था हो, बेरोजगार उनके लिए रोजगार की व्यवस्था हो, और जो आवागमन के साधन है जैसे रोडवेज चल रही थी हनुमानगढ़ से अब और तक सर्विस थी वो पंद्रह मिनट की थी, जो अब एक एक घंटे बाद बसें आ रही हैं तो बसें बढ़ाइए और सुविधा दी जाए।
बिल्कुल सुविधा दी जाए। आ, आप आप बताइए आप क्या उम्मीदें लगाकर बैठे हैं?
मेरा Rajasthan के मुख्यमंत्री से यही है कि गंगा हनुमानगढ़ डिस्ट्रिक्ट में नशा फैल रहा है, नशे पर रोकथाम लगाई जाए और पुलिस पर लगाम कसी जाए।
बिल्कुल, नशे को लेकर बहुत समय से मांगे भी उठाई जा रही है, आंदोलन भी किए जा रहे हैं, आप क्या समझते हैं क्या होना चाहिए? खास कदम उठाने की जरूरत है?
बहुत ज़्यादा जी, ये नशा जो है आजकल की जो युवा पीढ़ी को बर्बाद कर रहा है। इस स्थिति के अंदर मैं सोचता हूँ कि इस पर लगाम कसी जाए और पंजाब से जो नशा आ रहा है उसके ऊपर भी लगाम कसी जाए, अन्यथा ये हमारा जो गंगानगर डिस्ट्रिक्ट है नशे की चपेट में आने के बाद एक दिन ये पंजाब का रूप ले लेगा।
बिल्कुल, किसान वर्ग से भी हमारे साथ लोग मौजूद हैं, आप बताइए क्या होना चाहिए किसानों के लिए?
मेरा तो मुख्यमंत्री जी से ये आग्रह है भी एक तो हमारे खाड़े जो अधूरे रह गए हैं पूर्व में वो खाड़े बनाए जाएं और एक बीज उपचार हमारे को सही मिले और, और ग्राम पंचायत पर अगर हो सके तो आजकल डॉक्टर जैसी दवाई वाले का काम है, बीज सही नहीं मिल रहा है, इसके लिए पूरा नियंत्रण किया जाए।
बिल्कुल, आ, आप बताइए आप क्या सोचते हैं किस तरह से होना चाहिए बजट, क्या सुझाव रहेंगे आपके?
मेरा माननीय मुख्यमंत्री से निवेदन है कि प्रदेश स्तर की नहीं ऑल इंडिया स्तर की ये समस्या है कि प्रदेश के और देश के जो कर्मचारी है उनको न्यू पेंशन स्कीम और ओल्ड पेंशन स्कीम के चक्कर में डाल रखा है, जबकि जीवन भर जो कर्मचारी अपनी जीवन भर नौकरी करता है लेकिन उसको ओल्ड पेंशन स्कीम हटा करके न्यू पेंशन स्कीम के साथ जोड़ा गया है, जो कि उनके साथ घोर अन्याय है। मेरा मुख्यमंत्री जी से निवेदन है कि ओल्ड पेंशन स्कीम को पुनः लागू किया जाए प्रदेश में।
बिल्कुल, आ, आप क्या चाहते हैं क्या होना चाहिए?
सबसे पहले तो जी ये है कि जो इंग्लिश मीडियम स्कूल जो गाँवों में और कन्वर्ट किए गए थे उनको दुरुस्त किया जावे, वहाँ पूरे स्टाफ की जो व्यवस्था की जावे और इंग्लिश मीडियम स्कूल और भी खोले जावे। अगले ने जो बजट पेश होना है उसमें इंग्लिश मीडियम स्कूल पर रहेगी। और दूसरा जो है गंगनहर और भाखड़ा के नाल का जो बजट पे पूर्व में पेश किया गया था वो अभी तक नहीं हुआ और जो भी बंदी के हिसाब से पैसे जो आने थे वो बजट में नहीं आ पाए और जो भाखड़ा और गंग के नाल का जो बजट है वो ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ाकर किसानों को दिया जाए, सभी को फ़ायदा होगा।
बिल्कुल, सिंचाई पानी के लिए आंदोलन काफ़ी समय से चल रहा है और अभी भी चल रहा है इन दिनों भी, तो लंबे समय से ये मांग चली रही है, तो कभी काम नहीं हो पाया इस पर।
इस पर यही है कि अगर राजनीतिक आदमी चाहे तो दोनों तरफ से सर, पंजाब सरकार के साथ बात करके भी और पंजाब पानी की व्यवस्था है इसको सही किया जा सकता है, लेकिन जो भी सरकार आती है किसानों को झांसा ही देकर जा रही है। इस पर वास्तविकता में धरातल पर काम होना चाहिए सब।
बिल्कुल जी, आपकी क्या राय है जी, क्या कहेंगे?
मेरी राय में राजस्थान सरकार को शिक्षा के क्षेत्र में काम करना चाहिए। गांवों में जितने भी विद्यालय हैं, क्यों गांवों से प्रतिभाएं निकलती है, शिक्षा के साथ साथ खेलकूद की तरफ भी उन्हें संसाधन उपलब्ध करवाएं। आप देखोगे कि आज से 30-40 साल पहले गांवों में जितने भी स्कूल थे सरकारी, वहाँ सरकार के द्वारा ही खेल की सामग्री उन्हें उपलब्ध करवाई जाती थी। लेकिन आज गांवों में क्या शहरों में भी खेल के प्रति रुचि बच्चों में इसलिए नहीं रही, सरकार ध्यान नहीं दे रही। और आप देखोगे जितने भी सरकारी स्कूलों में बच्चे पढ़े थे, आज राजस्थान में बहुत अच्छे अच्छे पदों पर वो कार्यरत हैं, अफसर हैं। तो शारीरिक विकास पढ़ाई के साथ साथ बहुत ज़रूरी चीज़ है। तो मैं तो राजस्थान सरकार से भी कहूँगा, यहाँ के विधायक से भी कहना चाहूँगा, और मुझे उम्मीद है यहाँ के विधायक शिक्षित हैं, इस क्षेत्र में वो आवश्यक अवश्य काम करेंगे, क्योंकि स्कूलों के साथ साथ खेलकूद की तरफ भी वहाँ स्पोर्ट्स के ऐसे कमेटी बनाई जाए गाँवों में, और साथ साथ पढ़ने के लिए बच्चों के लिए एक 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 गांव में एक एक पुस्तकालय भी बनाया जाए, ताकि वो जनरल नॉलेज की आगे कंपटीशन के लिए भी बड़े बड़े शहरों में नहीं जाएं, बल्कि वो गांवों में ही उनको सुविधाएं उपलब्ध हो। इसके अलावा इसके अलावा जो बजट है उसमें नौकरियों के प्रति जो शिक्षित बच्चे हैं बेरोज़गारी दूर करें। और राजस्थान सरकार जैसे अब कह रही है, उसने घोषणा की है कि आरक्षण महिलाओं का शिक्षकों के लिए 50% कर दिया, तो आरक्षण कर दिया लेकिन उनकी नियुक्तियां भी करे, नियुक्तियां भी करे और बजट में ज़्यादा से ज़्यादा महंगाई पे रोक लगाएं, गरीबों को सुविधाएं दें।
बिल्कुल, आप बताइए आप क्या चाहते हैं?
मेरा वित्त मंत्री साहब से ये निवेदन रहेगा कि जो न्यू कमर्स के वकील हैं उनको पाँच साल तक के लिए जो उनको काम नहीं होता, अदालती कामकाज बहुत कम होता है, उनके लिए वेतन का थोड़ा प्रबंध किया जाए।
बिल्कुल बिल्कुल। आ, आप बताइए, आप क्या सुझाव देंगे सरकार को बजट के लिए?
जो प्रदेश का अन्नदाता है उसको ध्यान रखा जाए। कर्ज माफ़ी का जो वादे कर रही है प्रत्येक पार्टी कर रही है, तो कर्ज माफ़ी का इसमें बजट में जरूर लेकर आना चाहिए।
हाँ, बजट जरूर होना चाहिए। आप आप बताइए, कुछ और युवा भी मौजूद हैं, क्या होना चाहिए? युवा वर्ग को बजट से खासकर काफी उम्मीदें रहती हैं।
मैं वित्त मंत्री जी से यही आग्रह करूँगा कि वो शारीरिक विकास को ध्यान में रख के एक तो खेलों में प्रति भी कुछ न कुछ योजना चलानी चाहिए उनको, ज़्यादा से ज़्यादा जो हो सके, और शिक्षा के क्षेत्र में बेरोजगारी की तरफ ध्यान देकर उसकी तरफ भी ठोस कदम उठाना चाहिए उनको।
जी बिल्कुल। आप बताइए, आप क्या उम्मीदें लगाकर बैठे हैं?
मेरा मानना है कि ये बजट पास हो रहा है ना, इसमें गांव-गांव में, शहर-शहर में लाइब्रेरी होनी चाहिए और कंपटीशन पेपर है वो लीक हो रहे हैं बार बार, उसको लगाम लगानी चाहिए।
बिल्कुल, आपके पास मैं दोबारा आऊंगा। नंदीशाला की मांग भी काफी समय से उठाई जा रही है, क्या कहेंगे उस पर?
बिल्कुल, ये जो अब विकेट समस्या है सबसे बड़ी कि जो गोधन है, आवारा गोधन कहूँगा, बेसहारा गोधन कहूँगा, जो गलियों में घूम रहा है, रोज़ नित एक्सीडेंट हो रहे हैं और बेसहारा होने के कारण ये हर जगह ही कहीं ना कहीं नुकसान कर रहे हैं। नंदीशाला का एक प्रावधान पिछली सरकार ने किया था और वो इम्प्लीमेंट कई कई जगह तो लागू हुआ था, लेकिन हमारे डिस्ट्रिक्ट और हमारे कस्बे में ये लागू नहीं हुआ।
लागू नहीं हो पाया।
तो हम जनता, सादुलशहर की जनता विशेष रूप से नंदीशाला की मांग करते हैं। आवश्यक रूप से नंदीशाला का यहाँ होना जरूरी है।
बिल्कुल, आपसे अंतिम आपसे भी बात करना चाहूंगा, समय कम है।
मे, मेरा ये कहना है जो पंजाब से दूषित जल आ रहा है तो उससे क्या है, जैसे कि पेट की बीमारियां और जो गंगानगर हनुमानगढ़ जिला है तो ये मतलब कि जो पानी आ रहा है गंदा, उससे कैंसर के भी यहाँ हो रहा है।
आप क्या चाहते हैं, क्या उम्मीद लगा के बैठे हैं?
तो एक तो उस पर मतलब कि वहाँ की सरकार से बात करके तो वो पानी के लिए किया जाए। और दूसरा मेरा शिक्षा पे है, जो 18 से 25 उम्र का वर्ग है ना, तो उसके अंदर क्या है, नशे पे मतलब कि उनका बढ़ावा ज़्यादा हो रहा है। तो स्कूल के अंदर खेल की जो प्रतियोगिताएं हैं तो उसको बढ़ावा मिलना चाहिए, जिससे उनका ध्यान खेल की तरफ हो। जैसे कि हरियाणा के अंदर है तो उनका ध्यान अगर खेल की तरफ जाएगा तो नशे की ओर कम जाएगा। आज जो युवा वर्ग है 18 से 25 का, तो वो नशे की तरफ ज़्यादा बढ़ रहा है।
नशे की तरफ। बिल्कुल। आ, आप भी कुछ कहना चाह रहे हैं, क्या कहेंगे?
मैं ये कहना चाह रहा हूँ, जैसे पंजाब, पड़ोस में पंजाब पंजाब प्रांत है, वहाँ पे जो पेट्रोल की कीमतें कम हैं, तो यहाँ पे उस वजह से यहाँ पे क्या है कि ब्लैक भी हो रही है उस बात की। मैं चाहूँगा कि rajasthan government में भी पेट्रोल के दाम जो हैं उस पंजाब जितने हुए हैं, ताकि लोगों को राहत मिले।
बिल्कुल। हमने बजट को लेकर लगभग सभी तरह के वर्गों से बात की तो सबसे बड़े जो मुद्दे सामने आए उसमें पंजाब की नहरों से आ रहा केमिकल युक्त पानी है उसको दूर करने की मांग की गई है। इसके साथ साथ किसानों के लिए अच्छे बीज और पूरे सिंचाई पानी की मांग की गई है। और वहीं जो युवा वर्ग है वो नौकरियों की मांग कर रहा है, खेल खेलों के क्षेत्र में काम करने की मांग कर रहा है। अब देखना होगा कि इन सुझावों को राज्य सरकार बजट में लेती है या नहीं और इन पर किस तरह की कार्रवाई करती है। कुलदीप गोयल, NDTV, Sriganganagar.